हाई डेवलपर्स, अब हम लोग For Loop को थोड़ा सा डेप्थ में डिस्कस करेंगे। आपको ध्यान होगा लास्ट पार्ट के अंदर हम लोगों ने लूप क्या होता है एंड For Loop क्या होता है उसको डिस्कस करा था, थोड़ा सा एग्जाम्पल भी देखा था, एक एक्सरसाइज भी दी थी। इस पार्ट के अंदर हम लोग थोड़ा सा डेप्थ के अंदर जाएंगे। जैसे मैंने आपको बताया, आ, एक तो हम लोग लूप के अंदर एक और लूप बना के देखेंगे। ये बहुत ही कॉमन Interview Question है और डेटा स्ट्रक्चर जब भी आप यूज करोगे ना तो आप देखोगे कि 50% डेटा स्ट्रक्चर के अंदर तो एक लूप के अंदर एक और लूप यूज हो रहा होता है, राइट। वो डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे कि यूजर से इनपुट लेके उसके ऊपर हम लोग लूप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। ऑलराइट, एक छोटी सी एक्सरसाइज भी रहेगी आपके लिए। और Interview Question के अंदर दो यहाँ पे मेन Interview Question है। पहला, इंटरव्यू के अंदर ना आपको बोल सकते हैं कॉपी पेन के ऊपर आप थोड़ा सा सिंटैक्स या फिर कोड लिख के दिखाओ कि एक लूप के अंदर एक और लूप किस तरीके से बना सकते हो। दूसरा ये पूछ सकते हैं कि यूजर से इनपुट किस तरीके से लिया जाएगा और उसके ऊपर लूप कैसे अप्लाई होगा। ऑलराइट, Interview Question मैंने पहले बता दिया, दोनों का आंसर आपको इस video के अंदर मिल जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ में कि एक लूप के अंदर एक और लूप किस तरीके से लगा सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे एक न्यू फाइल बना लेता हूँ और लेट से मैं न्यू फाइल का यहाँ पे नाम रख लेता हूँ For Loop example two, because एक हम लोग पहले भी एग्जाम्पल वाली फाइल बना चुके हैं। सो, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक मेन फंक्शन बना लेता हूँ। सो यहाँ पे लिखूंगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन और वही हम लोग रिपीट करेंगे कोड को। uh, एक आर्ग्यूमेंट देंगे स्ट्रिंग टाइप का और इसकी मैं स्पेलिंग ठीक कर देता हूँ। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे एक सिंपल For Loop लगा लेते हैं पहले। सो, मैं यहाँ पे एक For Loop लगाऊंगा int I equal to one, ठीक है। और आई कहाँ तक चलेगा, i less than equal to ten तक चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, आई को प्लस प्लस करेंगे एंड यहाँ पे अगर आप चाहो तो शाउट करवा सकते हो आई को। ये वाली चीज हम तो हम लोग लास्ट वाले पार्ट के अंदर देख चुके हैं। अब सेकंड चीज क्या आती है कि अगर मुझे लूप के अंदर एक और लूप लगाना हो तो वो किस तरीके से बनेगा। वैसे तो कोड सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, जैसे आपने एक लूप बनाया इसके अंदर एक और लूप बना दो। बट कभी-कभी फ्रेशर बिगनर्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार किस तरीके से होगा, क्या हम लोग आई वेरिएबल दोबारा लेंगे या फिर कुछ और वेरिएबल लेना पड़ेगा, कुछ कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं करेगा, नहीं बनेगा एंड ऑल, राइट। सो हम लोग एक और For Loop लगा लेते हैं इसके अंदर। सबसे पहले वही For Loop लगाओगे, आपको ना अब आई नहीं लेना बिकॉज आई वेरिएबल आप पहले ले चुके हो, तो यहाँ पे ले लो इंट जे और उसकी वैल्यू आप चाहो तो वन रख लो, जीरो रख लो, जो भी आपको रखनी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। और वो भी जहां तक आपको लूप करना हो, लेट से कि आप अच्छा ये कर लिया फर्स्ट, उसके बाद में i less than equal to five यानी कि पांच तक चलेगा ये वाला लूप, और बाद में जे प्लस प्लस। अगर आप जे ले रहे हो तो जे को प्लस प्लस करोगे, ऐसा मत कर देना कि बाहर वाले लूप में भी आई कर रखा है और अंदर वाले लूप के अंदर भी आई प्लस प्लस कर दो, तो आपका जे वाला लूप प्रॉपरली चलेगा नहीं। और अब यहाँ पे आके क्या करोगे आप, सिंपली जे को कंसोल कर दोगे। जब आप जे को कंसोल करोगे तो होगा क्या, इसका आउटपुट क्या आएगा, ऐसा भी पूछ लेते हैं, आपको छोटा सा एक प्रोग्राम बना के दिखा देंगे कि इसका आउटपुट बताओ मुझे, क्या आउटपुट आएगा इसके अंदर। तो इसके अंदर क्या होगा मैं आपको बताता हूं। दस बार एक से लेके पांच तक जे की वैल्यूज रिपीट होंगी। कितनी बार? दस बार। अब ये क्या लॉजिक बना, देखो पहले क्या करेगा, एक बार For Loop बाहर वाला चला और एक बार चलेगा वो, और उसने पांच बार अंदर वाला लूप चला दिया, ठीक है, बिकॉज इसके अंदर है। उसके बाद में आई टू के लिए चलेगा, दूसरी बार चलेगा, फिर पांच बार अंदर वाला चला देगा, फिर तीन के लिए चलेगा, फिर पांच बार अंदर बार चला देगा, इस तरीके से पांच बार चला देगा। तो ये जब तक आई हमारा दस बार चलेगा ना, तब तक आई हमारा पचास बार चल चुका होगा, राइट। सो इसको एक बार के लिए चेक करते हैं कि क्या आउटपुट दे रहा है अभी के लिए। सो मैं इसको रन करूंगा और आप यहाँ पे आउटपुट देखना क्या मिलेगी आपको। देखो सबसे पहले वन टू थ्री फोर, एक आ, एक बार ये चला, अब उसके बाद में दोबारा से For Loop चला और उसने फिर से अंदर वाले लूप को चला दिया, तो ये सेकंड बार चला, ये हमारा थर्ड बार चला, ये हमारा फोर्थ बार चला, ठीक है। इस बार अगर आप टोटल लूप देखो ना, काउंट करो कितने बने हैं, ऊपर वाला दस बार चलता है और अंदर वाला पांच बार चलता है, तो टोटल मल्टीप्लाई करके कितना हो गया, पचास बार लूप चला। ये आपको पचास पॉइंट मिल जाएगा अगर आप चाहो तो काउंट कर सकते हो। और अगर आपको काउंट करना है तो आप यहाँ पे भी एक लगा सकते हो, सिस्टम आउट प्रिंट एल लगा सकते हो, यहाँ पे लगा देता हूँ और यहाँ पे लगा देता हूँ आई वैल्यू इज, यहाँ पे प्लस साइन लगा दूंगा और उसके बाद में आई कर दूंगा। तो अब आप देखोगे पहले आई की वैल्यू बताएगा और उसके बाद में ये जे को प्रिंट करेगा, ठीक है। तो एक बार के लिए चेक करेंगे फिर से, देखो सबसे पहले आई वन था, उसके लिए पांच बार चला जे, फिर आई की वैल्यू टू हुई, फिर आई की वैल्यू थ्री हुई, फिर four five six seven eight nine ten, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से एक लूप के अंदर एक और लूप काम करेगा। अगर एक और लूप होता इसके अंदर क्या पॉसिबिलिटी थी? हाँ, लूप के अंदर लूप और उसके अंदर भी लूप हो सकता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेस्टेड लूपिंग बोलते हैं, ठीक है। ऑलराइट, वो भी पॉसिबल था। अब हम लोगों ने ये चीज तो देख ली, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि ठीक है अगर यूजर से इनपुट लें, लेट से कि आप चाहते हो यूजर जितनी बार जितना भी इनपुट डाले, यूजर ने पांच डाला तो पांच बार लूप चले, दस डाला तो दस बार लूप चले, बीस डाला तो बीस बार लूप चले। ऑलराइट, सो ये कैसे कर सकते हैं? अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको एक बार के लिए कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे यूजर से इनपुट लेने के लिए एक स्कैनर जो क्लास होती है ना हमारी, उसको इंपोर्ट करता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे स्कैनर लिखना शुरू करूंगा, मुझे यहाँ पे ऑटो सजेशन दे देगा नेटबीन्स, सॉरी नेटबीन्स बोल रहा हूँ, इंटेलिजे। और जैसे मैं यहाँ पे एंटर करूंगा तो ऊपर इसको इंपोर्ट भी कर देगा। ग्रेट। अब मैं क्या करता हूँ, इसका कोई वेरिएबल का नाम रख लेता हूँ, इसका टाइप स्कैन रख लूं यहाँ पे, और न्यू स्कैन, और इसके अंदर आपको क्या डालना है, सिस्टम डॉट इन। ये हमारे सिस्टम का जो इनपुट लाइन होती है, कमांड लाइन होती है, उससे इनपुट लेगा। ऑलराइट, और उसके बाद में मैं यहाँ पे इंट ले लेता हूँ, लेट से यूजर वेल, ठीक है, यूजर वेल ले लेता हूँ बिकॉज यूजर से इसका डेटा आएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, स्कैन डॉट नेक्स्ट इंट, ठीक है। और जब भी आप नेक्स्ट इंट लोगे ना, आपको ध्यान रखना है यूजर वैल्यू की जो टाइप होगा वो भी हमेशा इंटीजर ही रहेगा। ऑल राइट, सो अब इससे क्या होने वाला है, सबसे पहले यूजर एक इनपुट मांगेगा और जैसे हम लोग इनपुट एंटर कर देंगे तो यूजर वैल्यू के अंदर वो वाली वैल्यू आ जाएगी। मान लो हमने 10 डाला, 20 डाला, तो अब इतनी वैल्यू तक हमें लूप चलाना है, ठीक है। तो अब हम लोग एक फॉर, For Loop लगा देंगे यहाँ पे, और For Loop आप चाहो तो जीरो से स्टार्ट कर लो, चाहो से चाहो तो वन से, वन से स्टार्ट कर रहे हैं, इस बार मैं जीरो से स्टार्ट कर देता हूँ। Int i equal to zero, zero से स्टार्ट हो गया, और कितनी वैल्यू तक जाना चाहिए जितने यूजर ने इनपुट दी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा i less than equal to user value and i plus plus, इस तरीके से। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, शाउट कर दूंगा यहाँ पे सिंपली आई की वैल्यू कि आई कितनी बार चला। ऑलराइट, तो अब एक बार के लिए इसको रन करके देखते हैं। अच्छा, रन करने से पहले मैं एक चीज और करूंगा, यहाँ पे एक शाउट लगा देता हूँ, इसमें डालता हूँ एंटर मैक्सिमम लूप वैल्यू, ठीक है, ये डाल दी मैंने। और अब मैं जैसे इसको एक बार दोबारा आ, कर देता हूँ, रन कर देता हूँ इसको मैं, ठीक है, स्टॉप एंड रीरन। ये थोड़ा सा मैंने ज़्यादा ओपन कर लिया ताकि थोड़ी सी मैं आउटपुट अच्छे से दिख पाए। ऑलराइट, सो यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू एंटर करता हूँ। लेट से मैं चाहता हूँ कि जो मेरा लूप है वो आठ तक चले, ठीक है। मैंने एंटर करा और देखो जीरो से लेके आठ तक हमारा लूप चल गया। अगर मैं इसको फिर से अब भी एग्जिट हो चुका है प्रोग्राम, ठीक है। अब मैं इसको फिर से रन कर देता हूँ एक बार के लिए। अब मैं डालता हूँ यहाँ पे लेट से 400 डाल देता हूँ और अब मैं एंटर करता हूँ तो देखो इसने पूरी की पूरी 400 तक वैल्यू ली। दस हजार डाल दोगे दस हजार भी डालेगी, बीस करोड़ डाल दोगे बीस करोड़ तक भी चलेगा, बट आपको ध्यान रखना है आपके सिस्टम की रैम इतना सपोर्ट करे, अदरवाइज आपका सिस्टम हैंग हो सकता है। ऑलराइट, और कोड ब्रेक भी हो सकता है अगर आपकी स्टैक मेमोरी फुल हो जाएगी तो। सो, एक ये था, आप चाहो तो इन दोनों को एक साथ भी चला सकते हो, इसके अंदर कोई दिक्कत है नहीं। अब नेक्स्ट चीज जो आपके लिए एक्सरसाइज है, यूजर से इनपुट, दो इनपुट लेनी है आपको। हमने एक इनपुट ली, दो इनपुट लेनी है। जो जैसे हमने आई की वैल्यू इनपुट एक वाली रहेगी और जो सेकंड इनपुट रहेगी वो जे की वैल्यू रहेगी। इस तरीके से आप मुझे For Loop लगा के दिखाओ, वो आपको कोड करना है। और लास्ट वाले पार्ट के अंदर मैंने एक्सरसाइज दी थी, दोनों एक्सरसाइज का कोड आपको नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मिल जाएगा। क्वेश्चन मैं आपको फिर से बता देता हूं, आपको यूजर से जैसे हम लोगों ने भी एक वैल्यू ली है ना, तो आप लिखोगे enter the maximum value for I, तो जो मैक्सिमम वैल्यू रहेगी आई वहां तक आपको बाहर वाला लूप चलाना है, और जो वैल्यू रहेगी जे की वो आपको अंदर वाला लूप चलाना है। आपको यूजर इनपुट की हेल्प से लूप इनसाइड लूप चलाना है, ठीक है। सो, अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है, कुछ समझ में नहीं आया इस वीडियो के अंदर, तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मुझे प्लीज़ सपोर्ट करो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देंगे। Thank you guys, thank you so much for watching this video.